Hello and welcome everyone, the online Guru में मैं SUNIL SHARMA आप सभी का स्वागत करता हूं। आज के इस सेशन में हम फर्स्ट से लेकर फिफ्टींथ ऑफ september 2022 तक के इंपॉर्टेंट Current Affairs को कवर करेंगे। ये सेशन उन सभी एस्पिरेंट के लिए हेल्पफुल होगा जो या तो RIMC का दिसंबर अटेम्प्ट दे रहे हैं, या फिर राष्ट्रीय Military स्कूल का 2022 दिसंबर अटेम्प्ट दे रहे हैं, या फिर Sainik स्कूल का जनवरी 2023 का अटेम्प्ट दे रहे हैं, और साथ ही साथ और भी कोई एग्जाम है जिसमें Current Affairs आते हैं, उन सभी के लिए ये हेल्पफुल होगा। तो ऐसे ही रेगुलर सेशंस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सो, आज का सेशन शुरू करने से पहले मैंने प्रीवियस सेशन में आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे थे, तो उन क्वेश्चन का करेक्ट आंसर देखने का समय आ चुका है। ऐसे ही आज के सेशन में भी मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछूंगा जिसे आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए ताकि नेक्स्ट सेशन में आपके कमेंट्स को यहाँ पे इंक्लूड किया जाए। देखिए, मेरा क्वेश्चन था कि नीरज चोपड़ा का ओलंपिक के अंदर जो थ्रो था वो कितना था, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, 86.48 मीटर करेक्ट होगा। ठीक है, क्या करेक्ट होगा, 86.48 मीटर नीरज चोपड़ा ने जेवलियन को थ्रो किया था ओलंपिक में। नेक्स्ट क्वेश्चन मैंने पूछा था आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है, तो करेक्ट आंसर है क्या, वॉशिंगटन डीसी इसका करेक्ट आंसर होगा। फिर क्वेश्चन पूछा था मैंने यूनेस्को का फुल फॉर्म बताइए, तो यूनेस्को का जो फुल फॉर्म होगा वो क्या होगा, United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation. ठीक है, ये सोशल नहीं है, साइंटिफिक एंड कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन है। अगला क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था डीआरडीओ का फुल फॉर्म बताएं, तो डीआरडीओ का full form Defence Research and Development Organisation है। लास्ट क्वेश्चन आपसे मैंने यहाँ पे पूछा था कि अर्थक्वेक को किस स्केल पे मेजर किया जाता है, तो करेक्ट आंसर क्या होगा, रिक्टर स्केल। ठीक है, यहाँ पे स्पेलिंग की मिस्टेक थी, बाकी बच्चे का सेंस करेक्ट था, तो आंसर क्या है, रिक्टर स्केल आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा। तो ऐसे ही इस सेशन में भी आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, उन्हें भी आप सही सही कमेंट के थ्रू आंसर करें। सेशन को स्टार्ट करें उससे पहले आप सभी को इन्फॉर्म कर देना चाहूंगा, The Online Guru की तरफ से RIMC, RMS, All India Sainik School entrance exam और जवाहर नवोदय विद्यालय एंट्रेंस एग्जाम के लिए Online Classes भी दी जाती है। अगर आप हमसे जुड़कर इनकी प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो दिए गए नंबर 7737653468 पर WhatsApp के थ्रू भी डिटेल्स ले सकते हैं। और अगर आप हमारे Current Affairs के एमसीक्यू बैच में इनरोल होना चाहते हैं तो ये दोनों ही बैचेस हमारे ऐप के ऊपर अवेलेबल हैं, तो हमारा ऐप जो है वो इंस्टॉल कीजिए, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।
आज का Current Affairs का सेशन स्टार्ट करते हैं। आपने यहाँ पे न्यूज़ में देखा कि recently prime minister Narendra Modi ने इंडियन नेवी का एक नया फ्लैग जो है, नया साइन जो है वो यहाँ पे रिवील किया है। और इस साइन के अंदर जो एम्परर थे छत्रपति शिवाजी महाराज, उनके सिंबल को यहाँ पे यूज किया गया और हमने क्या किया, सेंट जॉर्ज के क्रॉस को इसमें से हटा दिया। तो इम्पॉर्टेंट हो जाएगा क्योंकि डिफेंस एग्जाम की आप लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए, पहले जो फ्लैग था नेवी का वो कुछ इस प्रकार का था, जिसमें ये जो रेड कलर का आप क्रॉस देख पा रहे हैं, इसी को बोला गया है सेंट जॉर्ज क्रॉस। इसे अब यहाँ से हटा दिया गया और अब क्या कर दिया गया, इसकी जगह ये जो आप सिंबल देख पा रहे हैं ब्लू कलर के अंदर गोल्डन बाउंड्री के साथ, ये क्या है, ये छत्रपति शिवाजी महाराज का सिंबल है। इस सिंबल में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे नीचे एक वर्ड लिखा गया है। ये वर्ड क्या लिखा गया है, तो ये वर्ड लिखा गया है शमनो वरुण। ठीक है, क्या लिखा है, शमनो वरुण लिखा है, जो कि संस्कृत लैंग्वेज से लिया गया है। इसका मतलब क्या होता है, Varun the god of water. इसका मतलब क्या है, Varun the god of water is auspicious, is auspicious for us. ठीक है, इज ऑस्पिशियस फॉर अस। तो ये इंपॉर्टेंटली आप लोगों को पता होना चाहिए। अगली न्यूज आती है कि recently prime minister Narendra Modi ने इनॉग्रेट किया है कर्तव्य पथ को। ये जो रोड है ये राष्ट्रपति भवन से लेकर इंडिया गेट के बीच में है, जैसा कि आप यहाँ पे इमेज में भी देख पा रहे हैं। बेसिकली किया क्या गया है, तो ये जो राजपथ है ना, इसको नेम चेंज किया गया है। ठीक, राजपथ का क्या कर दिया गया, नाम चेंज कर दिया गया और क्या कर दिया गया है, इसे कर्तव्य पथ कर दिया गया है। तो थोड़ा सा बैकग्राउंड डिटेल आप लोग नोट डाउन कीजिए। पहले क्या नाम था इसका, राजपथ था। अब इसको क्या कर दिया गया, कर्तव्य पथ कर दिया गया। ये जो रोड है ये अराउंड 15.5 किलोमीटर लंबा एक रोड है। इसके ऊपर 16 ब्रिज है, 19 एकड़्स के अंदर कैनाल प्रोजेक्ट है इसके अंदर। और ये जो राजपथ होगा ना, यहाँ पे क्या होता है, रिपब्लिक डे की जो परेड होती है, ठीक है, रिपब्लिक डे का जो सेलिब्रेशन होता है वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है, इसलिए भी इम्पॉर्टेंट है। अब यहाँ पे ये जो राजपथ है ना, ये हिंदी वर्जन था। किसका हिंदी वर्जन था, तो हिंदी वर्जन था किंग्स वे का। किंग्स वे, ये जो किंग्स वे था ना, ये कब बनाया गया था, तो भाई 1911 में जब कैलकटा से, जब क्या कर दिया गया था, कैलकाटा से शिफ्ट करके न्यू दिल्ली को कैपिटल बनाया गया। ठीक है, न्यू दिल्ली को जब कैपिटल बनाया गया उस टाइम पे इस जगह को नाम दिया गया था किंग्स वे, जिसको हमने आज़ादी के बाद हिंदी फॉर्म राजपथ के रूप में काम में लिया। क्योंकि ये जो फॉर्म है ये कॉलोनियल माइंडसेट का एक एग्जाम्पल था, अंग्रेजों की गुलामी का एक प्रतीक था, तो इसे यहाँ से रिमूव कर दिया गया और इसका नया नाम क्या कर दिया गया है, कर्तव्य पथ कर दिया गया है। अगली न्यूज आती है कि 142 एडिशन जो था यूएस ओपन का वो रिसेंटली कंप्लीट हुआ। बेसिकली ये ग्रैंड स्लैम का एक इवेंट है। अब आज का पहला क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछता हूं कि ग्रैंड स्लैम जो है ये किस स्पोर्ट से रिलेटेड है। आप लोग नीचे क्या करेंगे, कमेंट सेक्शन में कमेंट करें और अगर आपका आंसर करेक्ट है तो नेक्स्ट सेशन में आपके कमेंट को इंक्लूड किया जाएगा। तो बेसिकली यूएस ओपन जो है ये fourth and final grand slam था 2022 का। ग्रैंड स्लैम से रिलेटेड क्वेश्चन ये पूछे जाते हैं कि भाई इनके विनर्स कौन-कौन थे, और इसके लिए एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भाई ये कहाँ पे ऑर्गेनाइज हुआ था। तो ये ऑर्गेनाइज हुआ था USTA Billie Jean King National National Tennis Centre, National Tennis Centre में कहाँ पे इसको स्टार्ट किया गया था। अब जो क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, भैया मेंस सिंगल का टाइटल किसने जीता, तो कार्लोस ने मेंस सिंगल का टाइटल जीता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपके स्पोर्ट्स रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं। तो मेंस सिंगल का टाइटल किसने जीता, कार्लोस ने जीता है। जबकि यहाँ पे वुमेन सिंगल का पूछे तो ईगा स्विटेक ने इसे जीता है। फिर क्वेश्चन पूछा जा सकता है मेंस डबल किसने जीता, तो राजीव राम एंड जो सेलिसबरी ने इसको जीता है। फिर अगर क्वेश्चन पूछा जाए वुमेन्स डबल किसने जीता है, तो बारबोरा और कैटरीना ने इसे जीता है। फिर अगर क्वेश्चन आ जाए मिक्स डबल किसने जीता, तो ये स्टॉर्म स्टैंडर और जॉन पेरेस ने इसे जीता है। तो इंपॉर्टेंट होगा यूएस ओपन। यूएस ओपन से रिलेटेड क्वेश्चन क्या पूछे जाते हैं, men single, women single, men's double, women's double और मिक्स डबल का प्राइस किस किस ने जीता है। तो ये सारे नेम्स आपको याद रखने हैं और डेफिनेटली इनमें से एक क्वेश्चन आपको जरूर आपके एग्जाम में देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट न्यूज आती है कि ब्रिटेन की सबसे लंबे समय तक रहने वाली मोनार्क क्वीन एलिजाबेथ सेकेंड जो थी उनका निधन हो गया बालमोरल कासल स्कॉटलैंड के अंदर। कब? सितंबर 8 को हुआ और लगभग इन्होंने 70 इयर्स तक रूल किया था। ठीक है, लगभग इन्होंने 70 इयर्स तक रूल किया था। क्वीन एलिजाबेथ सेकेंड जो थी ये एलिजाबेथ अलेक्जेंडर मैरी ठीक है, ये बर्थ ली थी एलिजाबेथ अलेक्जेंडर मैरी के रूप में ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अप्रैल 1926 को। ये फर्स्ट चाइल्ड थी किसकी? King George six and Queen Elizabeth one की। ठीक है, क्वीन एलिजाबेथ वन और किंग जॉर्ज सिक्स की ये फर्स्ट चाइल्ड थी। इन्हें 1952 में 25 इयर्स की एज पर इनके फादर किंग जॉर्ज सिक्स की डेथ होने पर क्वीन बनाया गया था। अभी तक लॉन्गेस्ट सर्विंग क्वीन के रूप में ये रह चुकी है। इन्होंने एक लंबे टाइम तक काम किया। ये कॉमनवेल्थ की हेड भी मानी जाती है। कॉमनवेल्थ बेसिकली एक वो ग्रुप है जो कि पहले ब्रिटेन का गुलाम रह चुका है, जो पहले ब्रिटेन के कॉलोनाइजेशन के थ्रू अंडर रह चुका है। उन सभी का जो ग्रुप है वो क्या कहलाता है? कॉमनवेल्थ कहलाता है। ये सुप्रीम गवर्नर है जो इंग्लैंड में चर्चेज हैं उनकी। इन्होंने लगभग 14 प्राइम मिनिस्टर का कार्यकाल देखा है यूके के अंदर अपने राज के समय में, जो कि विंसेंट चर्चिल से शुरू होता है और लीज ट्रस्ट तक इन्होंने 14 प्राइम मिनिस्टर का कार्यकाल देखा है। इनके बाद जो इनका एल्डेस्ट सन है चार्ल्स प्रिंस वेल्स, इनको क्या किया गया? किंग बना दिया गया है। ठीक है, तो एलिजाबेथ के बाद अब किसे किंग बनाया गया? तो चार्ल्स प्रिंस ऑफ वेल्स को यहाँ पे किंग बनाया गया है। नेक्स्ट न्यूज आती है फिफ्टी फोर्थ इंटरनेशनल लिटरेसी डे को हमने एट्थ ऑफ सितंबर को सेलिब्रेट किया। एट्थ ऑफ सितंबर को ही क्यों चूज किया गया? तो भाई इसी दिन 1965 में वर्ल्ड कांग्रेस ऑर्गेनाइज की गई थी, World Congress of Ministries Ministers of Education. ठीक है, तो जो एजुकेशन मिनिस्टर हैं उनकी मीटिंग ऑर्गेनाइज की गई थी कहाँ पे? तेहरान की कैप के अंदर, जो कि ईरान की कैपिटल है, वहां पे इसको ऑर्गेनाइज किया गया था। और वहां पे इन्होंने इंटरनेशनल लेवल पे एजुकेशन और लिटरेसी के बारे में डिस्कशन किया था। कब किया था? तो एट्थ ऑफ सितंबर को किया था। ठीक है, एट्थ ऑफ सितंबर को किया था, इसलिए हम लोग एट्थ सितंबर को क्या करते हैं? इंटरनेशनल लिटरेसी डे सेलिब्रेट करते हैं। कब से स्टार्ट हुआ? 1966 से ये स्टार्ट हुआ। और इसकी थीम क्या रखी गई इस साल? तो ट्रांसफॉर्मिंग लिटरेसी लर्निंग स्पेसेस इसकी थीम रखी गई। आपसे आज का सेकंड क्वेश्चन पूछता हूं, यूनेस्को का फुल फॉर्म आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। नेक्स्ट सेशन में आपके आंसर्स को इंक्लूड किया जाएगा।
अगला क्वेश्चन आपके सामने जनरेट होता है कि एक स्पेशल सेरेमनी ऑर्गेनाइज की गई शीतल निवास पे, जो कि ऑफिशियल रेजिडेंस है प्रेसिडेंट ऑफ नेपाल का, जो कि काठमांडू में है। ठीक, यहाँ पे इंडियन आर्मी के जो चीफ हैं जनरल पांडे, ठीक है, जनरल पांडे, इन्हें क्या किया गया, honorary general of Nepalese army का टाइटल दिया गया। ठीक है, honorary general of Nepalese army का टाइटल दिया गया। किसे दिया गया? जनरल पांडे को दिया गया। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। इसी के साथ आप ये भी याद रखिएगा कि ये जो फर्स्ट टाइटल था वो किसे दिया गया था, तो जो कमांडर इन चीफ थे जनरल के एम करियप्पा, ठीक है, जनरल के एम करियप्पा को ये टाइटल सबसे पहले दिया गया था 1950 के अंदर। नेक्स्ट न्यूज आती है, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी और बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना ने मिलकर unit one of Maitree super thermal power project को इनॉग्रेट किया है। ये जो थर्मल पावर प्रोजेक्ट है, जहां भी थर्मल पावर प्रोजेक्ट हो इसका मतलब आप कोल के बेस्ड, ठीक है, आप क्या करते हैं, कोल, कोयले को जलाकर आप इलेक्ट्रिसिटी बनाते हैं। कहाँ पे है ये? तो रामपल के अंदर है, जो कहाँ पे है, बेगरहाट डिस्ट्रिक्ट में है, खुलना डिवीजन ऑफ बांग्लादेश। तो बांग्लादेश के रामपल के अंदर क्या किया गया, ये थर्मल पावर प्रोजेक्ट को इनॉग्रेट किया गया। इस थर्मल पावर प्रोजेक्ट से क्या किए जाएंगे, 660 मेगावाट के दो प्लांट, यानी कि 1320 मेगावाट का क्या किया जाएगा, इलेक्ट्रिसिटी डेवलप किया जाएगा, जो कि बांग्लादेश को यहाँ पे हेल्प कर रहा है इंडिया। इसके लिए Bharat heavy electricals limited भेल और बांग्लादेश के India friendship power company private limited ने मिलकर इसे बनाया है। अगली न्यूज आती है कि जैसा आप देख रहे हैं कि एलपीजी सिलेंडर के जो प्राइसेस हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं, तो इनके प्राइस को कंट्रोल करने के लिए, कम करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक कमेटी बना दी है, जिसके चेयरमैन कौन है, किरीट पारीख है। ठीक है, तो किरीट पारीख जी जो है वो चेयरमैन बनाए गए हैं उस कमेटी के, जिसको टास्क दिया गया है कि एलपीजी के रेट कैसे कम किए जाएं। ये जो कंपनी होगी वो क्या करेगी, पब्लिक और प्राइवेट कंपनीज जैसे कि ओएनजीसी, रिलायंस एटसेट्रा से बात करेगी और सॉल्यूशन निकालेगी कि कैसे इनके प्राइसेस को कम किए जा सकते हैं। अब यहाँ पे आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ, एलपीजी का जो फुल फॉर्म है ये क्या है, आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा।
अगला इंपॉर्टेंट न्यूज आता है टोक्यो ओलंपिक के गोल्ड मेडलिस्ट नीरज चोपड़ा प्रथम भारतीय बन चुके हैं जिन्होंने ज्यूरिख डायमंड लीग के फाइनल्स को गोल्ड मेडल के साथ जीत लिया है। ठीक है, नीरज चोपड़ा फर्स्ट इंडियन है जिन्होंने ज्यूरिख डायमंड लीग के फाइनल को, जो कि स्विट्जरलैंड में ऑर्गेनाइज हुआ था, उसे जीत लिया है। और यहाँ पे इन्हें डायमंड ट्रॉफी भी दी गई है जो आप इनके हाथ में यहाँ पे देख पा रहे हैं। साथ ही साथ थर्टी थाउजेंड यूएस डॉलर अवार्ड भी दिया गया है और एक वाइल्ड कार्ड एंट्री दे दी गई है वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप की, जो कि बुडापेस्ट हंगरी में ऑर्गेनाइज होने वाला है। तो नीरज चोपड़ा का जो स्पोर्ट है वो कौन सा है? तो आप सभी जानते हैं जेवलिन थ्रो इनका स्पोर्ट है। ये first track and field athlete है जिन्होंने ओलंपिक के अंदर गोल्ड मेडल जीता था इंडिया के लिए, और, और यहाँ पे ओलंपिक में सेकंड एथलीट है नॉर्मन प्रिचर्ड के बाद। नॉर्मन प्रिचर्ड जिन्होंने दो सिल्वर मेडल जीते थे ओलंपिक में, ठीक है, तो उनके बाद ये सेकंड है। और इंडियन की अगर बात करें तो ये फर्स्ट इंडियन हो जाएंगे। इनको जूनियर कमीशन्ड ऑफिसर जेसीओ के रूप में नियुक्ति दी गई है। कहाँ पे? तो राजपुताना राइफल्स में। राजपुताना राइफल्स इंडियन आर्मी में 2016 में ये जूनियर कमीशन्ड ऑफिसर्स के रूप में कार्यरत हैं। अगली न्यूज आती है बिहार के जो सीएम हैं नीतीश कुमार जी, इन्होंने इनॉग्रेट किया है कंट्री का लार्जेस्ट रबड़ का बना हुआ डैम और एक स्टील का बना हुआ ब्रिज। किस रिवर पे? फाल्गु रिवर पे। कहाँ पे? विष्णुपद मंदिर के पास। कहाँ पे है ये? बिहार के अंदर है। ये जो डैम है इसे गयाजी डैम कहा जा रहा है। रूबीना कंपनी ऑस्ट्रेलिया ने यहाँ पे आईआईटी रुड़की और हैदराबाद की कंपनी के साथ मिलकर बनाया है। ये जो डैम है चूंकि रबड़ का बना हुआ है, ठीक है, और ये रबड़ का बना हुआ सबसे बड़ा डैम होगा इंडिया के अंदर, इसलिए आपको इसे याद रखना है, ठीक है। अब यहाँ पे जिस रिवर की बात की जा रही है फाल्गु रिवर, ये जो फाल्गु रिवर है ये पलामू डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, पलामू डिस्ट्रिक्ट झारखंड से फ्लो होना स्टार्ट होती है, ये आप याद रखेंगे। और जो प्लेस है गया तक जाती है। गया जो है वो हिंदू एंड बुद्ध दोनों के लिए ही बहुत ही ऑस्पिशियस और इम्पोर्टेंट प्लेस माना जाता है। हाल ही में पलत्तुरुत्ती बोट क्लब ने 68th एडिशन ऑफ नेहरू ट्रॉफी को जीत लिया है।
यहाँ पे आपको ये याद रखना है कि नेहरू ट्रॉफी जो है वो बोट रेस से रिलेटेड है, जिसे कि 1952 में स्टार्ट किया गया था। इंडिया की जो फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे जवाहरलाल नेहरू, वो यहाँ पे गए थे और उन्होंने यहाँ पे बोट राइड जो था वो देखा था, ठीक है, अलापुजा लेक के ऊपर। तो अलापुजा लेक के ऊपर इन्होंने बोट राइस दे, रेस देखा था और उसके बाद से यहाँ पे क्या कर दिया गया, इवेंट को स्टार्ट किया गया था। तो 68th एडिशन किसने जीता? पलातुरुत्ती बोट क्लब ने जीत लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है रैमन मैग्सेसे अवार्ड, ठीक है, Ramon Magsaysay award recently announce कर दिए गए हैं। पहली चीज तो रैमन मैग्सेसे अवार्ड के बारे में आपको ये पता होना चाहिए, इसे कहा जाता है नोबेल प्राइज ऑफ एशिया, ठीक है, इसे क्या कहते हैं हम? एशिया का नोबेल प्राइज कहते हैं। कब से स्टार्ट हुआ? 1957 से स्टार्ट हुआ। कितनी कैटेगरी में दी जाती है? तो फाइव कैटेगरी में दी जाती है। ये कैटेगरी कौन कौन सी है? तो जर्नलिज्म के लिए दी जाती है, गवर्नमेंट सर्विस के लिए दी जाती है, पब्लिक सर्विस के लिए दी जाती है, ठीक है, लिटरेचर के लिए दी जाती है, और जो क्रिएटिव कम्युनिकेशन है, क्रिएटिव कम्युनिकेशन है, इन फील्ड में इसे दिया जाता है। अब जिस पर्सन के नाम पे ये अवार्ड है मैग्सेसे, ठीक है, मैग्सेसे जो थे वो फिलीपींस के प्रेसिडेंट थे, ठीक है। 1953 में ये फिलीपींस के क्या बने थे? प्रेसिडेंट बने थे, और उनका टाइम पीरियड जो था वो फिलीपींस के लिए एक गोल्डन ईयर के रूप में जाना जाता था। इस वजह से मैग्सेसे अवार्ड दिया जाना शुरू किया गया। तो अब 2022 का अवार्ड किन किन को दिया गया है? तो सोत्रीराम चिम को दिया गया है, जो एक साइकेट्रिस्ट है कंबोडिया की। तदासी हत्तोरी को दिया गया, जो कि एक ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट हैं जापान के। बर्नार्डती मद्रिद को दिया गया, जो कि पीडियाट्रिशियन है फिलीपींस के। ग्रे बेनकिगम को दिया गया, जो कि एक एक्टिविस्ट और फिल्म मेकर हैं इंडोनेशिया के। तो ये सारे पर्सन्स आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगे। अगली न्यूज आती है कि यूके की जो फॉरेन मिनिस्टर थी लीज ट्रस्ट, वो अब प्राइम मिनिस्टर का इलेक्शन जीत चुकी है कंजर्वेटिव पार्टी से। तो याद रखेंगे लीज ट्रस्ट जो है अब फिफ्टी सिक्स्थ प्राइम मिनिस्टर है कहाँ की? ब्रिटेन की है। Union home minister Amit Shah ji ने एंथम और मैस्कोट को अनवील्ड किया है 36 नेशनल गेम्स का, और कई बार नेशनल गेम्स से रिलेटेड मैस्कॉट और थीम आपसे पूछे जाते हैं। पहली चीज तो इन्होंने अहमदाबाद में इन्हें इनॉग्रेट किया। दूसरी इंपॉर्टेंट थिंग, जो नेशनल गेम्स है वो गुजरात के अंदर सितंबर 27 से लेकर अक्टूबर 22 तक ऑर्गेनाइज किया जाएगा। तो जो मैस्कॉट है उसका नाम क्या है? सवज, जो कि गुजराती में मतलब होता है कब। ये यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मैस्कॉट को। जो इनका थीम है वो थीम यहाँ पे रखा गया है एक भारत श्रेष्ठ भारत। नेशनल गेम्स का थीम क्या रखा गया? एक भारत श्रेष्ठ भारत यहाँ पे रखा गया। दूसरी चीज आप और याद रख लीजिएगा कि इसके लिए एक टैग लाइन दिया गया और टैग लाइन क्या दिया गया है? स्पोर्ट्स फॉर यूनिटी। ठीक है, टैग लाइन क्या दिया गया? स्पोर्ट्स फॉर यूनिटी दिया गया है। अगली न्यूज आती है यूनेस्को की global network of learning cities के रूप में इंडिया के तीन सिटीज को, थ्री सिटीज को इसमें शामिल किया गया। ये सिटी है तिरसूर, नीलंबूर और वारंगल। ठीक है, तिरसूर, नीलंबूर और वारंगल। नीलंबूर जो है ये इको टूरिज्म के लिए जाना जाता है, कहाँ पे है? केरला में। ये याद रखेंगे, नीलंबूर केरला में। तिरसूर जो है ये एक एकेडमिक सेंटर है, एजुकेशन के लिए जाना जाता है। ये कहाँ पे है? केरला के अंदर है। थर्ड वारंगल सिटी जो है ये कल्चरल हेरिटेज के लिए जाना जाता है और कहाँ पे है? तेलंगाना के अंदर है। ठीक है, तो ये आप लोगों को याद रखना है। वारंगल के बारे में आप एक और न्यूज देख सकते हैं कि वारंगल जो है वो सेकंड यूनेस्को का रिकॉग्निशन रखता है तेलंगाना से। इसके पहले तेलंगाना से इसके पहले रामप्पा टेम्पल, ठीक है, रामप्पा टेम्पल जो है वो यूनेस्को की इस लिस्ट में शामिल हो चुका है। अगली न्यूज आती है, हम सभी 5th सितंबर को नेशनल टीचर्स डे जो है वो सेलिब्रेट करते हैं। इंडिया के फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट और सेकंड प्रेसिडेंट डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के बर्थ पे। सर्वपल्ली राधाकृष्णन का जो बर्थ था वो फिफ्थ ऑफ सितंबर 1888 को हुआ था। कहाँ पे हुआ था? तो तिरुत्तानी विलेज के अंदर हुआ था। कहाँ पे? मद्रास प्रेसिडेंसी में, जो प्रेजेंटली तमिलनाडु के अंदर आता है। ये फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट थे, ठीक है, फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट थे 1952 से 1962 तक, जबकि ये कंट्री के ये कंट्री के सेकंड प्रेसिडेंट थे कब? 1962 से लेकर 1967 तक। और आप याद रखेंगे कि ये फर्स्ट रेसिपिएंट थे भारत रत्न अवार्ड के, ठीक है, भारत रत्न अवार्ड के फर्स्ट रेसिपिएंट थे, जो कि इंडिया का हाईएस्ट सिविलियन ऑनर में जाना जाता है। और किन किन के साथ? तो सी राजगोपालाचारी, ठीक है, राजगोपालाचारी प्लस सी वी रमन के साथ ये टॉप थ्री पर्सन थे जिनको भारत का पहला भारत रत्न दिया गया था। नेक्स्ट न्यूज आती है, हम लोग फोर्टीन्थ ऑफ सितंबर को हिंदी दिवस को सेलिब्रेट करते हैं। 14 सितंबर 1949 को जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी उन्होंने हिंदी को अडॉप्ट किया था as a official language with English, और साथ ही साथ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 343 में यहाँ पे ये प्रोविजन किया गया कि हिंदी देवनागरी स्क्रिप्ट में क्या होगी? इंडिया की ऑफिशियल लैंग्वेज होगी। हिंदी देवनागरी स्क्रिप्ट में क्या होगी? इंडिया की ऑफिशियल लैंग्वेज होगी। इसी वजह से हम लोग यहाँ पे इसे सेलिब्रेट करते हैं। और इम्पॉर्टेंट इससे रिलेटेड एक पर्सन याद रखिएगा जो कि इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं हिंदी को ऑफिशियल लैंग्वेज बनाने में, और उनका नाम है बेहोर राजेंद्र सिन्हा। ठीक है, राजेंद्र सिन्हा की ही हेल्प से इंडिया में हिंदी को क्या किया गया, एक ऑफिशियल लैंग्वेज का दर्जा दिलाया गया। सो स्टूडेंट, ये था हमारा आज का सेशन। आई होप आप सभी को आसानी से समझ में आया हो। फिर भी अगर कोई डाउट या कोई क्वेरी है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। विद इन 24 आवर्स आपके सभी डाउट एंड क्वेरीज को सॉल्व किया जाएगा। अगर आप हमारे साथ जुड़कर RIMC, RMS, All India Sainik School entrance exam या फिर जवाहर नवोदय विद्यालय एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो दिए गए नंबर 7737653468 पर WhatsApp के थ्रू भी डिटेल्स ले सकते हैं। और demo sessions and previous selections के लिए आप हमारे एप्लीकेशन The Online Guru को प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद।